हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं jamna auto industries ltd की क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो jamna auto में आप देख रहे होगे स्टॉक में कंसिस्टेंटली रिकवरी ऑन कार्ड देखने को मिल रहा है and this is the third session stock ने जूम आउट किया है फिर से ऊपर की दिशा में। अब क्या सीन बनता है वो समझ लेते हैं। यहाँ पे आप देखें तो पहले भी मैं बता चुका हूँ स्टॉक चैनल के अंदर है, इसीलिए स्टॉक को एग्जैक्ट यहाँ कहीं पे फिर से सपोर्ट देखने को मिल गया। अगर ये चैनल ना होता तो स्टॉक में फॉलिंग आ रही होती फर्दर, क्योंकि ये नीचे वाली ट्रेंड लाइन अगर आप देखें तो यहाँ भी पहले इस जोन के आसपास सपोर्ट मिला, ये पूरा यहाँ पे भी सपोर्ट लिया था और सेम एज यहाँ से ट्रेंड लाइन ये बनती हुई नजर आई है। अब यहाँ पे आप देखें तो क्या हुआ कि आज ऊपर से रिवर्सल भी देखने को मिला है और रिवर्सल के साथ साथ क्यों मिला है, क्योंकि अगर आप इस लेवल को नोटिस करें यहाँ कहीं से, यहाँ पहले रिजेक्शन बनते थे 125 के आसपास, साइकोलॉजिकल लेवल है तो सस्टेन करने में दिक्कत हो रही थी, तो कहीं ना कहीं 125 के आसपास ही क्लोज हुआ है आज। और यहाँ पे अब थोड़ी सी वीकनेस दिखाएगा स्टॉक, क्योंकि आर्ली टीएफ जो होगा वो आर्ली टीएफ पे वीकनेस आ रही होगी, तो डेफिनेटली यहाँ से अब एक छोटा सा पुल डाउन या सॉरी पुल बैक फिर से देखने को मिल सकता है यहाँ कहीं तक, फिर तेजी आएगी। तो पैनिक मत करिएगा, फिलहाल के लिए ऊपर जाएगा जरूर, बट ये एक इंपॉर्टेंट हर्डल है स्टॉक के लिए 135, बिकॉज ऊपर की दिशा में यही एक बड़ी ट्रेंड लाइन है जो हर्डल का काम कर रही है। ये देखें तो सारे लेवल से पहले रिवर्सल आ चुके हैं, यहाँ से ट्रेंड लाइन बन रही है कहीं से, तो ऊपर की दिशा में जाएगा, स्लो स्लोली स्लोली मूव करेगा, बट थोड़ा सा एक माइनर पुल बैक देखने को मिलेगा यहाँ से, फिर ऊपर की दिशा जाएगा, क्योंकि कंसिस्टेंटली 3 दिनों से बुलिश कैंडल बन रही है, तो कहीं पे भी रेड कैंडल नहीं है, इसीलिए वो अनहेल्दी चार्ट हो जाता है। और रेड कैंडल जब तक ना आएगी, यहाँ पे पुल बैक नहीं आएगा तो फ्रेश एंट्रीज नहीं आएंगी, तो ऊपर की दिशा भी नहीं पकड़ पाएगा ढंग से। तो यहाँ पे एक छोटा सा पुल बैक बनेगा एक, अभी एक दो दिन में, फिर उसके बाद ऊपर की दिशा पकड़ेगा। तो आज जो अपन को लेवल देखने को मिले हैं वो समझ लेते हैं। यहाँ पे अगर आप देखें तो स्टॉक में आज जो सबसे ज़्यादा सेलिंग अपन को देखने को मिली वो रही है यहाँ पे 127 के आसपास, 127 के ऊपर नहीं जा पाया। सेलर्स इसके बाद गिरा के स्टॉक को 125 पे लेके आए, क्लोज हुआ साइकोलॉजिकल लेवल पे। नीचे की दिशा की यहाँ की बात करें तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा बायर्स एक्टिव थे और यहीं से स्टॉक ने बुलिशनेस पकड़ी 121 से। वेल, फिलहाल कुछ दिनों ऊपर जाएगा, बट ओवरऑल मैंने कहा कि स्टॉक में एक करेक्शन डेफिनेटली आएगा, तो वो आएगा, मे बी आपको अभी नहीं दिख रहा है तो वह मार्च एंड तक आएगा, बट आएगा, तो उसके लिए भी तैयार रहिएगा। यहाँ पे आप देखते हैं कि बाय टुमारो अगर स्टॉक में तेज़ी आती है एक सडन तो क्या होगा। अगर एक सडन तेज़ी, तेज़ी आएगी तो ये एक छोटा हर्डल होगा 127 का। इसके बाद 129 एंड 130 का यहाँ पे हर्डल आएंगे ऊपर की दिशा में, फिर अपने 132 के आसपास ये कुछ हर्डल हैं, क्योंकि स्टॉक धीरे-धीरे ही जाएगा इन्हीं लेवल्स पे स्ट्राइक देते हुए, और फाइनल टारगेट होगा 135 का। और यहाँ से अगर पुल बैक दिखाता है जैसा कि मैंने कहा है, तो अगर पुल बैक रहता है तो कल स्टॉक फिर अपना कल या फिर by next to next day यहाँ पे कहीं ना कहीं आप देखें 121 के आसपास सपोर्ट लेगा। फर्दर अगर फॉल लेता है तो फिर 129 सॉरी 119 के आसपास ये सपोर्ट होंगे और उसके बाद होगा 116 के आसपास। तो होपफुली आपको यहाँ पे क्लियर होगा कि स्टॉक में सपोर्ट रेजिस्टेंसेस क्या है। ये आपके सपोर्ट हो गए और ये आपकी रेजिस्टेंस हो गई कि मोमेंटम कैसा पकड़ेगा स्टॉक। अगर मोमेंटम थोड़ा वीक है, वहाँ पे वॉल्यूम कम है तो डेफिनेटली स्टॉक पुल बैक दिखाएगा और अगर 125 के ऊपर नहीं जा पा रहा है तो धीरे धीरे एक पुल बैक यहाँ कहीं तक बन सकता है 118 के आसपास तक। और अगर यहाँ से मोमेंटम तेज़ है, अच्छा खासी बाइंग देखने को मिल रही है, वॉल्यूम स्पर्ट आकर देखने को मिल जाता है, जैसे यहाँ पे दो दिन रिकवरी ऑन कार्ड थी, तो अगर रिकवरी ऑन कार्ड के साथ साथ थोड़ा वॉल्यूम अच्छा रहता है तो 129 एंड 30 तक स्टॉक डेफिनेटली जा सकता है। तो कुछ ऐसे चलने वाला है स्टॉक आने वाले दिनों में। वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.